सप्तर्षि। संस्कृत में सात राशियों का अर्थ होता है, जिन्हें हिंदू पौराणिक ग्रंथों में बहुत महत्व दिया गया है। ये सात ऋषियाँ वैदिक काल से ही उपस्थित थीं और हिंदू धर्म के प्रमुख ऋषियों में से एक मानी जाती है। सप्तर्षि के सदस्य निम्नलिखित थे। एट वशिष्ठ वशिष्ठा। वशिष्ठ ब्रह्मा के मनसपुत्र और ब्रह्मर्षि थे। वे आध्यात्मिक ज्ञान के प्रतीक रहे हैं और विशेष रूप से सृष्टि के कार्यों में ब्रह्मा के सहायक थे। टू जमादग्नि। जमदग्नि ऋषि भगवान परशुराम के पिता थे। वे तपस्या, ध्यान और यज्ञ के प्रतीक थे। थ्री अत्रि। अत्रि आर्षि अनसुया के पति थे और उनके एक पुत्र के रूप में भगवान दत्तात्रेय प्रसिद्ध हैं। फोर विश्वामित्रा। विश्वामित्र पहले राजा थे, लेकिन उन्होंने तपस्या करके आर्षि बने और उन्होंने गायत्री मंत्र का उपदेश दिया। फाइव गौतमा। गौतम महर्षि का जीवन परम शांति और साधना में विशेष रूप से गुजरा। उन्होंने बुद्धि और शांति के प्रतीक के रूप में भी उपस्थित हैं। सिक्स कश्यपा। कश्यप ऋषि देवताओं और आसुरों के पिता माने जाते हैं। उन्होंने जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में अपना योगदान दिया। सेवन अंगिरस। अंगिरस। अंगिरस ऋषि विशेष रूप से यज्ञों और वेदों के प्रमोटर रहे हैं। उन्होंने ज्योतिष शास्त्र का उपदेश दिया था। इन सप्तर्षियों का परंपरागत ज्ञान, तपस्या, आध्यात्मिकता, यज्ञ, ज्योतिष, धर्म और समाज के विभिन्न क्षेत्रों में योगदान रहा है। उनके जीवन और कार्यों की कई कथाएँ पुराणों और धार्मिक ग्रंथों में प्रस्तुत हैं।